नमस्कार किसान भाइयों, आज इस वीडियो में हम कुछ अलग हटके जानकारी करने वाले हैं आलू फुलाने के बारे में। तो काफ़ी किसान भाई अलग अलग तरह के केमिकल लेके आते हैं, यानी उनको यूज करते हैं। तो इसी के बारे में हम एक केमिकल है Syngenta cultar, जिसमें paclobutrazol होता है तेईस परसेंट ऐसी फॉर्म में। तो आज इसके बारे में बात करेंगे, क्या इससे आलू फूलता है और इससे आलू फूलता है तो कैसे फूलता है, कारण क्या है और इसकी सही डोज क्या है और इसको कब लगाना चाहिए, क्योंकि हमारे लिए अभी तक यही नहीं पता कि इसकी डोज क्या रहती है और ना हमें ये पता है कि इसका समय क्या रहता है। काफ़ी किसान भाइयों का आलू किसी भी कारण फूल रहा हो, लेकिन उनको यही लगता है कि मेरा आलू cultar की वजह से फूला है। अगर एक किसान अगर इस बात को कह देता है तो हो सकता है हज़ार किसान इस बात को सच मान लें। लेकिन पिछली बार मैंने इसके काफ़ी ज़्यादा प्रयोग किए। Syngenta cultar हमने लगाने से पहले आलू चेक किया और लगाने के बाद भी चेक किया, कोई भी हमें फ़र्क नहीं आया। उसमें भी कुछ गलतियां हुई थी, तो इसके बारे में आज मैं आपके लिए डिटेल में बताऊंगा, क्योंकि Syngenta cultar भी काफ़ी ज़्यादा महंगा आता है लीटर के हिसाब से देखा जाए तो। लेकिन किसान भाइयों, इसकी बड़ी पैकिंग ही साढ़े तीन सौ एम एल की आती है, जो कि अठारह उन्नीस सौ रुपये को आपको बाजार में मिल जाएगा। अब बात ये आती है Syngenta cultar काम कैसे करता है, फिर मैं बताऊंगा इसका सही समय क्या है। तो देखिए, Syngenta cultar जो होता है, हमारे पौधे में एक हार्मोन्स होता है जिब्रेलिन। ये जिब्रेलिन का जो संश्लेषण क्रिया होती है उसमें कमी करता है, यानी जिब्रेलिन की जो संश्लेषण क्रिया को कम करता है, जिसकी वजह से पौधे की वृद्धि रुक जाती है और वो अपना काम नीचे के आलू फुलाने में अपना करना शुरू कर देता है। लेकिन इसका काम काफ़ी लोग आम की फसल में करते हैं, लेकिन आलू की फसल में काफ़ी ज़्यादा जोरों से किसान इसका कर रहे हैं और उसके बाद फ़ायदा भी ले रहे हैं कुछ किसान, लेकिन कुछ किसानों को इसका कोई भी रिजल्ट देखने को नहीं मिलता है। तो उसमें सबसे बड़ी गलती क्या होती है, मैं इसको आपको बताना चाहूँगा, क्योंकि देखिए ये पिछली बार भी इसके हमने प्रयोग किए और काफ़ी लोगों को मैंने इसके बारे में तीन वीडियो लगातार डाली थी आपको काफ़ी कुछ गहराई में जानकारी देने के लिए, लेकिन फिर भी काफ़ी किसान इसके बारे में मुझसे पूछ रहे हैं या जानकारी ले रहे हैं, तो मैं आज आपको वीडियो में बताना चाहूँगा। तो Syngenta cultar जो होता है किसान भाइयों, ये क्या काम करता है, ये पौधे की वृद्धि रोकता है। लेकिन इसका यूज ज़्यादातर किसान भाई मैंने सुना है और देखा है लगभग सत्तर से अस्सी दिन के टाइम पे करते हैं या अस्सी दिन के बाद करते हैं, जबकि उस समय इसका यूज करने से कोई भी मुझे लाभ आज तक नहीं मैंने देखा है। कारण इसका ये है कि जब हम अस्सी दिन के बाद इसका यूज करते हैं या सत्तर दिन के बाद करते हैं, भाई उस समय तो पौधे की वृद्धि ऑटोमेटिक ही रुक जाती है। इसका यूज हमें तब करना है कि हमें लग रहा है कि साठ दिन के हिसाब से आलू की वृद्धि बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रही है, तभी इसका यूज करना है। उससे बाद आपको यूज करने से ज़्यादा मुझे लाभ तो लग रहा नहीं है, इससे लाभ मिलेगा। और इसका यूज आपको कम मात्रा में करना है, जितनी रिकमेंडेशन डोज है, इसकी जो डोज बताई गई है पचास से लेके अस्सी एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से बताई गई है आलू की फसल में।
लेकिन काफ़ी किसान इसकी डोज काफ़ी ज़्यादा लेते हैं, जो इसकी ज़रूरत के हिसाब से जो डोज बताई गई है आलू की फसल में चार से लेके पाँच एम एल प्रति पंद्रह लीटर की टंकी में आप डाल सकते हो आलू के लिए, या फिर आप 80 एम एल के कर प्रति एकड़ के हिसाब से इसको यूज कर सकते हो, एक से पचास से एक से अस्सी लीटर पानी के साथ। तो यही इसकी डोज है, रिकमेंडेशन डोज है, इसी को आप यूज करें। ज़्यादा करने से भी इसका नुकसान है और कम करने से भी इसके कोई फ़ायदे नहीं है, ये दोनों ही बात जान लीजिए। इसकी अगर आप 80 एम एल की जगह 100 एम एल तक तो ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हो लिमिट के आधार पर, लेकिन 80 एम एल ही काफ़ी होता है। अगर उसके बाद काफ़ी किसान इसे 200 एम एल करते हैं, 250 एम एल करते हैं, 150 एम एल करते हैं, तो वो बिल्कुल सही नहीं है फसल के लिए। उससे आपको कोल्ड स्टोरेज में नुकसान देखने को भी मिल सकता है। क्योंकि इस इसके बारे में मैंने पिछली बार काफ़ी ज़्यादा वीडियो बनाई थी, इस पर काफ़ी ज़्यादा मैंने देखा भी था, इसके ऊपर काफ़ी नज़र भी बनाए रखी थी, इस वजह से मैं आपको सारा कुछ बता पा रहा हूँ। क्योंकि जिन किसान भाइयों ने 75 यानी 75 दिन के बाद इसको यूज़ किया था, उनके में इसका कोई भी रिजल्ट नहीं मिला था, चाहे उनकी फसल कोई सी भी हो। लेकिन एक बात और ध्यान करने वाली बात यह है कि इसका फसल यूज जो हमें करना है वो उन वैरायटियों में करना है, जैसे लंबी वैरायटी एक से बीस दिन की वैरायटी है तो उसी हिसाब से करना है। अगर एक से बीस दिन की वैरायटी है तो सत्तर दिन पे कर दीजिए, अगर नब्बे दिन की वैरायटी है तो इसका यूज हमें साठ से लेकर पैंसठ दिन तक कर देना चाहिए अस्सी एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से। फिर रिजल्ट काफ़ी अच्छे देखने को आपको मिलेंगे। और किसान भाइयों, आपको लग रहा है मैं अलग हटके जानकारी लेके आऊँ तो यार चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करो। नमस्कार, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू.